हमें बस ये अहंकार है कि हम मनुष्य सब योनियों में श्रेष्ठ हैं। बस उस श्रेष्ठ मनुष्य जीवन को कई व्यक्ति गलत कामों में लगाए हुए हैं। कोई जानवर को सता रहा है तो कोई जानवर को काट रहा है, कोई मार रहा है तो कोई उबले पानी में डाल रहा है। पर हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि भले ही हम श्रेष्ठ योनि में हो, पर जैसी करतूतें व्यक्ति कर रहा है उससे तो मनुष्य होकर भी भविष्य में अंधकारमय जीवन जीने की नींव डाल रहा है, जबकि एक पेड़ अपने लिए मुक्ति की नींव रख रहा है। भगवान महावीर के शिष्य गौतम ने एक बार भगवान से पूछा, भगवान, सूर्य की गर्मी से पीड़ित, तृषा से व्याकुल, दावानल की ज्वाला से जला हुआ ये शालमली वृक्ष मरकर कहाँ उत्पन्न होगा? तो भगवान महावीर ने कहा, गौतम, इसी राजगृह नगर में फिर से ये सालमली वृक्ष सालमली वृक्ष के रूप में ही उत्पन्न होगा। वहाँ वो अर्चित, वंदित, पूजित, सत्कृत, सम्मानित और दिव्य होगा और वहाँ से मरकर महाविदेह क्षेत्र में जन्म लेकर सिद्ध, बुद्ध और मुक्त होगा और सब दुखों का अंत कर देगा। तो एक वृक्ष भी अपनी अगली ही योनि में मुक्त होने की ताकत रखता है, क्षमता रखता है। इसलिए अनावश्यक भविष्य में होने वाले सिद्ध को न तो कष्ट दे, न उन्हें तोड़े, न ही उन्हें काटे। आज का प्रश्न है कि जो सारे वृक्ष है वो किस काय के अंतर्गत आते हैं, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।